नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhyatimes में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दीनदयाल रसोई योजना के तीसरे चरण की शुरुआत कर दी है। आपको बता दें, अब Madhya Pradesh में 66 नए केंद्रों पर भी 5 रुपए में थाली भरकर खाना मिलने लगा। तीसरे चरण के शुभारंभ में 66 नगर पालिकाओं में स्थायी रसोई केंद्रों के खुल जाने से अब प्रदेश में 166 दीनदयाल स्थायी रसोई केंद्र हो गए हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शनिवार यानी आज Kushabhau Thackeray international convention centre में दीनदयाल रसोई योजना के तीसरे चरण का शुभारंभ किया है। साथ ही नगरीय क्षेत्रों में आवासहीनों को पट्टे भी वितरित किए हैं। इसका लाभ 38,000 से अधिक आवासहीनों को दिया गया है। अपने संबोधन में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की एक बात हमेशा याद रहती है। वे कहते थे कि जीवन का अंतिम लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति है और परमात्मा कहाँ मिलता है, इस बारे में वे कहते हैं कि मैं नहीं जानता। मंदिर में भगवान की आरती उतारने, पूजा करने से परमात्मा प्रसन्न होते हैं या नहीं। मैं यह भी नहीं जानता हूं कि तीज त्योहार पर व्रत करने या हिमालय की गुफाओं में बैठकर तपस्या करने से भगवान आपको दर्शन देंगे या नहीं, लेकिन मैं जरूर जानता हूं कि यदि दीन दुखियों की सेवा कर ली गई और गरीबों के आंसू पोंछ दिए गए तो उनकी आंखों में आपको साक्षात ईश्वर के दर्शन हो जाएंगे। दीनदयाल जी कहते हैं कि दरिद्र ही नारायण है, उनकी सेवा का मतलब भगवान की पूजा है। आपको बता दें, 2017 में इस योजना की शुरुआत की गई थी। तब भोजन की थाली 10 रुपए में देते थे, अब दाम 15 रुपए करना चाहिए, लेकिन भाजपा सरकार ने इस दाम को कम कर दिया और अब 5 रुपए में पेट भर भोजन की व्यवस्था की गई है। भोपाल के कुशाभाऊ इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर में शनिवार यानी आज सीएम ने कहा कि आज से 66 दीनदयाल रसोई और शुरू होगी। जहां मजदूर होंगे वहां रसोई ले जाएंगे। इसके लिए चलती फिरती यानी चलित रसोई की शुरुआत करेंगे। 20,000 से अधिक की आबादी वाली नगर पंचायत में दीनदयाल रसोई शुरू की गई। वहीं लाडली बहना योजना को लेकर कुछ लोगों द्वारा उठाए गए सवाल पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि यह पैसा बांटना नहीं बल्कि बहनों का हक है। धरती के संसाधनों पर सबका हक है। जिनके पास है वो उससे धमकाते हैं, लेकिन अधिकार तो उनका भी है। जिनका हक है उन्हें देने के लिए गरीबों के कल्याण की योजना चला रहे हैं। यही सामाजिक न्याय है।
भूपेंद्र जी ने अभी कहा कि और कुछ कितने बचे? 90। और देख, एकदम छोटी नगर पंचायत जहाँ की आबादी कम है वहां दिक्कत नहीं होती क्योंकि वहां वहीं के होते हैं, लेकिन जितने 20,000 से ज्यादा की आबादी की नगर पंचायतें भी है, सब में दीनदयाल रसोई शुरू की जाएगी।
ताकि भरपेट भोजन मजदूरी करने वाले भाई भी बहन भी कर लें। रैन बसेरा रहने के लिए हम व्यवस्था करने का प्रयास कर रहे हैं कि बाहर से आए तो रुके कहां, उसका इंतजाम भी चल रहा है। आप गरीब कल्याण का एक पूरा चित्र देखिए, गरीब कल्याण का फ्री में राशन, जमीन, मकान की व्यवस्था, दीनदयाल जैसी रसोई, उसके बाद बीमार हो जाए तो इलाज, फिर बच्चों की पढ़ाई की व्यवस्था, उसकी भी क्या चिंता करना, मामा है पढ़ाई की व्यवस्था भी करवाएगा। अब विश्वास सारंग जी बैठे, मेडिकल की पढ़ाई भी, अगर बच्चे मेधावी हैं पर अपनी बुद्धि से उनका एडमिशन मेडिकल कॉलेज में हो गया, इंजीनियरिंग कॉलेज में हो गया, आपको कल्पना नहीं है कई लोगों को। कल एक बहन मुझे मिलने आई, बहुत गरीब थी, वो मैंने कहा हाथ में दे दो, बोले नहीं राखी बांधूंगी मैं तो। मैंने कहा जल्दी है, बोले नहीं मैं तो बांधूंगी, और फिर आंखों में आंसू आ गया। उनके बात क्या है, तो उसने बताया कि मैं तो बहुत गरीब हूं, मेरी बेटी का एडमिशन इंडेक्स मेडिकल कॉलेज में हो गया, वहां की प्राइवेट कॉलेज है, वहां की फीस 13 लाख ऐसा कुछ उसने बताई, एक साल की 12 लाख 13 लाख बताई, और बोले भैया वो पूरी फीस आप भरवाओगे मुख्यमंत्री मेधावी विद्यार्थी योजना में। अब आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार को देखना, 13 पंजे कितने हुए? 65। 65 लाख रुपया एक बेटी की फीस, जो मजदूरी करने वाली बहन की बेटी है, मामा भरवाएगा, भारतीय जनता पार्टी की सरकार भरवाएगी। और एक काम और अभी करने वाले हैं, उसके भी टेंडर हो गए कि जहां मजदूर हो, अब दूर दूर रसोई होती है तो भोजन करने कितनी दूर जाए, तो पता चला आने जाने में बहुत टाइम लग जाए। तो अब ये योजना बनाई है नगरीय विकास विभाग, भूपेंद्र जी उनकी टीम ने पूरी, कि अब जहां मजदूर होंगे वहीं रसोई ले जाओ, तो चलती फिरती रसोई, बढ़िया गाड़ियां रहेगी, उसमें रोटी पूड़ी चावल बनता रहेगा, और जहां मजदूर खड़े वहीं ले जाओ, बेचारा पैदल चल के काय को जाए, रसोई चल के चली जाए। तो जहां ज्यादा इकट्ठे होते हैं वहीं ले जाए, लो भैया भोजन, लो भैया भोजन, लो भैया भोजन।